Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Today the topic of our discussion is Pinnularia from the outline algae. सबसे पहले Pinnularia की सिस्टमेटिक पोजीशन हम डिस्कस करेंगे। It belongs to division Bacillariophyta, class Bacillariophyceae, order Pennales, family Naviculaceae, genus is Pinnularia. Bacillariophyta algae की डिवीजन है जिसमें जो एल्जी हैं वो गोल्डन ब्राउन कलर की होती हैं। Pinnularia is a fresh water alga. It is found in pond. It is also present on the moist soil. ये फ्रेश वाटर में पाए जाने वाला है, ओशंस या मेराइन वाटर में ये नहीं होता। तो इसकी जो अपीयरेंस है वो आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये नज़र आता है। ये इसका वॉल्व व्यू दिखाया गया है और दूसरा इसका गर्डल व्यू दिखाया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि इसकी दो वॉल्व्स दिखाई गई हैं। ये ऊपर वाला जो पार्ट है ये इसका, ये ऊपर वाली वॉल्व है और नीचे वाला इसका हाफ जो है ये इसकी लोअर वॉल्व है। तो इसके स्ट्रक्चर के बारे में हम डिस्कस करते हैं डिटेल में। सबसे पहले इसके cell wall and valves. It is unicellular. First of all तो ये कि एक यूनिसेलुलर है, ये एक सेल पर मुश्तमिल है और इसका जो एक सेल है ये इलोंगेटेड या इलिप्टिकल है, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं कि इस तरह से ये इलोंगेटेड एंड इलिप्टिकल है। Cell wall is composed of pectic substances. इसकी जो सेल वॉल है उसमें पेक्टिक सब्सटेंसेस मौजूद हैं। उसके अलावा सिलिका भी उसमें पाया जाता है जिसकी वजह से ये हार्ड टेक्सचर का होता है। इसकी जो सेल वॉल है काफ़ी हार्ड होती है due to the presence of silica and pectic substances. अब इसकी जो वॉल है बाहर वाली आउटर वॉल या cell wall, it is composed of two halves. दो पार्ट्स में, दो हाफ्स में वो डिवाइडेड है, which are called valves, ठीक है। और ये दोनों जो हाफ्स हैं वो इसके वाल्व्स कहलाते हैं। वाल्व्स इसके किस तरह से नज़र आते हैं, जैसे एक पेट्री डिश होती है। पेट्री डिश जो है वो एक सर्कुलर जो है ग्लास की डिश होती है जिसके नीचे एक राउंड, हम कहें कि एक शीशे की राउंड जो है वो एक डिश होती है और ऊपर से भी एक उसी तरह की डिश होती है, लेकिन जो ऊपर वाली होती है वो थोड़ी उससे बड़ी होती है क्योंकि वो ढक्कन के तौर पे उसके ऊपर कवर हो जाती है, ठीक है। तो दो हाफ्स होते हैं, दो उसके पेट्री डिश के पार्ट्स होते हैं जिसको हम कहते हैं कि टू उसके हाफ्स हैं। एक अपर जो उसका हाफ होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है छोटी नीचे वाली से क्योंकि वो उसको कवर कर रहा होता है, ओवरलैप कर रहा होता है ऊपर वाला। तो इसमें भी जो इसका स्ट्रक्चर है वो इस तरह से नज़र आता है कि इसकी जो ऊपर वाला हाफ है, ठीक है, ऊपर वाला वॉल्व जो है वो स्लाइटली जो है वो बड़ा होता है इसके नीचे वाले वॉल्व से, क्योंकि ऊपर वाला जो वॉल्व है वो ओवरलैप करता है, उसको ढक देता है नीचे वाले वॉल्व को। अब जो ऊपर वाला वॉल्व है इसका ये कहलाता है एपीथीसा, ठीक है, ये ऊपर वाला वॉल्व। और जो लोअर वॉल्व, नीचे वाला जो वॉल्व है ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है हाइपोथीसा।
The margins of the two valves are covered by a connecting band called cingulum. और जहाँ पर ये एक दूसरे को ये ओवरलैप कर रहे हैं, यहाँ पर इनके कनेक्टिंग बैंड पाया जाता है जिसको सिंगुलम कहते हैं। The two valves with their inner protoplast are called frustule. अब ये जो दो वॉल्व्स हैं, हम कहते हैं कि ये दो वॉल्व्स जो हैं ये सेल वॉल के दो पार्ट्स या दो हाफ्स हैं और अंदर क्या है इसका प्रोटोप्लास्ट है। तो ये protoplast along with these two valves are called frustule. ये मुकम्मल जो एक स्ट्रक्चर है ये फ्रस्ट्यूल कहलाता है Pinnularia का। The frustule has two views. The surface view is called valve view and band view is called girdle view. अब इसको हम जब देखते हैं तो दो तरह के व्यूज़ इसके हमें नज़र आते हैं स्ट्रक्चरली। एक तो इसका जो सरफेस व्यू होता है वो वाल्व व्यू कहलाता है। आप ये देख रहे हैं कि सरफेस व्यू जो है वो इस तरह से नज़र आता है, ऊपर से सरफेस से जब हम देखते हैं ये इसका वॉल्व व्यू है, और जो इसका बैंड व्यू है उसे हम गिर्डल व्यू कहते हैं। ठीक है, जो हम कहें कि इसको हम साइड से अगर देखें तो इस तरह से इसका अपर वॉल्व और लोअर वॉल्व इस तरह से हमें नज़र आता है। The outer large valve is called epitheca. जो ऊपर वाला वॉल्व है वो एपिथीसा कहलाता है, वो थोड़ा बड़ा होता है, और जो नीचे वाला वॉल्व है वो छोटा होता है थोड़ा सा और वो हाइपोथीसा कहलाता है। उस छोटे हाइपोथीसा के ऊपर एपिथीसा होता है जो कि उसको कवर करता है। The cell is covered by mucilaginous layer. उसके अलावा सेल के बाहर म्यूसिलेजनस लेयर होती है। म्यूसिलेजनस मीन्स थोड़ी स्टिकी सब्सटेंस वाली। The surface of valve has minute pores और पिट्स। अब इन वॉल्व की सरफेस पे, वॉल्व क्या है, ये हम कह रहे हैं ना कि इसकी जो सेल वॉल है उसका अपर और लोअर जो पार्ट है ये दो वॉल्व्स हैं। तो इनकी वॉल्व्स में क्या होता है कि छोटे-छोटे पोर्स होते हैं या पिट्स होती हैं। It produces characteristic markings on the surface of valves. तो ये जो छोटे-छोटे से सुराख होते हैं जिनको पोर्स या पिट्स कहा जाता है, ये उसके ऊपर मार्किंग्स जो हैं इस तरह से निशान नज़र आते हैं कि एक पैटर्न में जो है वो मार्किंग्स ही नज़र आती हैं इनके सरफेस के ऊपर। जैसे कि ये आप देखें तो एपिथीसा के ऊपर ये मार्किंग नज़र आ रही है, या हाइपोथीसा पे भी ये मार्किंग नज़र आ रही है। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह से ये मार्किंग जो है ये नज़र आ रही है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी ये मार्किंग जो है ये नज़र आ रही है। These markings are bilaterally symmetrical, और ये इस तरह से बायलेटरली सिमेट्रिकल हैं कि दो साइड्स पे ये अरेंज है, एक साइड यहाँ पे और दूसरी यहाँ पे। The marking free area is called axial field. वो हिस्सा सेल वॉल का जिस पे मार्किंग नहीं होगी, मार्किंग फ्री एरिया होगा, उसे एक्सियल फील्ड कहा जाता है। The markings are arranged in linear rows, और ये लीनियरली एक लाइन की तरह से रो बना के ये मार्किंग्स जो हैं ये मौजूद होती हैं, ऊपर भी और इस तरह से नीचे भी।
The axial field contains a longitudinal slit called raphe और जिसका मार्किंग फ्री एरिया है, आप सेंटर में देखें तो सेंटर में मार्किंग नहीं है, तो ये कहलाता है इसका मार्किंग फ्री एरिया, जिसको हमने कहा कि इसके मार्किंग फ्री एरिया को हम एक्सियल फील्ड कहते हैं। इस एक्सियल फील्ड में क्या होता है, एक लॉन्गिट्यूडनल स्लिट होती है जिसे रैफ कहते हैं। Raphe is not continuous throughout the length of the wall. The raphe is wedge shaped in transverse section and it has circular thickening called central nodules in the center. अब हमने कहा कि इसके एक्सियल फील्ड में एक लॉन्गिट्यूडनल स्लिट होती है जिसको रैफ कहा जाता है, ठीक है। अब ये जो रैफ है सेंटर में इसकी थिकनिंग होती है, सेंट्रल थिक पार्ट जो है इसका कहलाता है सेंट्रल न्यूड्यूल। इसी तरह से इसके दोनों एंड्स पे भी कुछ थिकनिंग्स होती हैं, तो ये जो दोनों एंड्स की थिकनिंग्स हैं ये कहलाती हैं polar nodule. These nodules open to the external aqueous medium. तो ये एक्वस मीडियम में जहाँ ये मौजूद होते हैं वहाँ ये ओपन हो सकती हैं ये नोड्यूल्स। सेल स्ट्रक्चर, सेल के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो इसमें साइटोप्लाज्म होता है जो कि पेराइटल लेयर की फॉर्म में मौजूद होता है और इसके साइटोप्लाज्म को कहा जाता है प्राइमोर्डियल अट्रिकल, ठीक है। और इसमें एक लार्ज सेंट्रल वैक्यूल होता है सेल के बिल्कुल सेंटर में, और उसमें फिर एक न्यूक्लियस भी होता है in the centre of the vacuole, और उसमें सस्पेंडेड होता है वैक्यूल के अंदर न्यूक्लियस जो है वो सस्पेंडेड होता है बाय ट्रांसवर्स साइटोप्लाज्मिक ब्रिज, ठीक है। एक साइटोप्लाज्मिक ब्रिज के ज़रिए वो उसको सस्पेंड कर रहा होता है या उसके साथ कनेक्टेड होता है। साइटोप्लाज्म से न्यूक्लियस तक वो जो ब्रिज है वो मौजूद होती है, क्योंकि वैक्यूल के अंदर न्यूक्लियस मौजूद है तो ब्रिज के ज़रिए वो कनेक्टेड होता है विद the cytoplasm. उसके अलावा two chloroplast are present along the two sides of the cells, दो क्लोरोप्लास्ट भी होते हैं इसमें। These are most prominent structures, they contain chlorophyll A, chlorophyll C, beta carotene and diatomin और फ्यूकोजेंथिन पिगमेंट। तो इसमें जो पिगमेंट्स पाए जाते हैं उनमें chlorophyll A, C, beta carotene, diatomin या फिर फ्यूकोजेंथिन पिगमेंट होता है। फ्यूकोजेंथिन जो है वो इस एल्गा को करेक्टरिस्टिक कलर जो इसका है वो देता है, जो कि हमने कहा कि गोल्डन ब्राउन कलर की ये एल्जी नज़र आती है जो बेसिलेरियोफाइटा से बिलोंग करती है। One or two pyrenoids are present in the chloroplast. उसके अलावा रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर करने के लिए इसमें पायरिनाइड्स भी होते हैं, लेकिन पायरिनाइड्स जो हैं वो स्टार्च को स्टोर नहीं करते, बल्कि इसमें जो स्टोरेज होती है वो होती है in the form of oil या फिर क्राइसोलेमिनेरिन की फॉर्म में। लोकोमोशन की अगर हम बात करें तो locomotory organs are absent in Pinnularia. It moves by characteristic gliding movements. तो ये ग्लाइड करके आगे की तरफ मूव करता है, जैसे रेंगने की मूवमेंट होती है उस तरह से ये ग्लाइड करता जाता है।
और स्लाइट जंप्स जैसे होते हैं उस तरह से ग्लाइडिंग करता है। लोकोमोटरी ऑर्गन्स क्योंकि इसमें मौजूद नहीं होते। Circulation of the streaming cytoplasm within the raft causes this movement, क्योंकि रैफ में जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग होती है, जो साइटोप्लाज्म मूव करता है, उसकी वजह से ये ग्लाइडिंग मूवमेंट होती है। और mucilage helps in this gliding, और जो उसके सेल के बाहर म्यूसिलेज स्टिकी सब्सटेंस होता है वो उसको ग्लाइडिंग में हेल्प करता है। रिप्रोडक्शन हम देखते हैं कि इसमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है it is the most common method of reproduction. It produces daughter cell slightly different in sizes. अब एक जो पेरेंट सेल होता है Pinnularia का वो डिवाइड होता है दो में। जब दो डॉटर सेल्स में वो डिवाइड होता है तो दोनों डॉटर सेल्स जो हैं डिफरेंट साइज के बनते हैं। Vegetative reproduction in diatoms occur by simple cell division. Simple इनमें सेल डिवीजन होती है। The protoplast expands, होता क्या है कि इसका सेल जब डिवाइड होने लगता है तो इसके अंदर का जो प्रोटोप्लास्ट है वो एक्सपैंड हो जाता है, फैल जाता है, जिसकी वजह से इसके बाहर जो दो वॉल्व्स होती हैं, ऊपर की वॉल्व एपिथीसा और नीचे वाली हाइपोथीसा, वो दोनों स्लाइटली जो है एक दूसरे से सेपरेट होना शुरू हो जाती हैं क्योंकि इसका प्रोटोप्लास्ट जो है वो फैलना शुरू कर देता है। Nuclear division occurs by mitosis. जब ये प्रोटोप्लास्ट एक्सपैंड हो जाता है and it is ready to divide, तो उस टाइम फिर न्यूक्लियर डिवीजन होती है बाय माइटोसिस, क्योंकि दो सेल्स में जब वो डिवाइड होगा तो न्यूक्लियस भी दोनों सेल्स में जाएगा and the cell divides into two parts. Each half receives one half of the parent cell. अब दोनों पेरेंट सेल से जो डॉटर सेल्स बनेंगे दोनों में हाफ हाफ जो है वो प्रोटोप्लास्ट जाएगा। It synthesizes new valve. अब पेरेंट सेल जब डिवाइड हो रहा है उसमें दो वॉल्व्स होती हैं, एक ऊपर वाली एक नीचे वाली। तो जब वो दो में डिवाइड होगा तो दोनों डॉटर सेल्स को वो एक एक वॉल्व देगा। एक के पास एपिथीसा जाएगी साथ में प्रोटोप्लास्ट, और दूसरे के पास प्रोटोप्लास्ट और hypotheca. New valve is fit into the parent valve. अब दोनों ने अपनी एक एक नई वॉल्व बनानी है और नई वॉल्व जो है वो अपने अंदर बनाएंगे तो पूरा एक कंप्लीट स्ट्रक्चर उनका बन जाएगा। Thus new valves are always smaller than the parent halves. और जो नई वॉल्व्स वो बनाएंगे वो अपनी पेरेंट वॉल्व से स्मॉलर साइज़ की बनाएंगे जो उसके अंदर फिट हो जाए। Thus one generation gradually become smaller in size, it reach to minimum size. इस तरह से एक जनरेशन जो है वो अपने पेरेंट साइज़ जैसी रहेगी, दूसरी जो जनरेशन है वो साइज़ में छोटी होती जाएगी। आगे हम देखते हैं diagrammatically. Then it size is restored by auxospore formation. जो मिनिमम साइज़ की तरफ पहुंच जाएगी फिर उसका साइज़ जो है दोबारा रिस्टोर कैसे होगा, दोबारा वो ओरिजिनल साइज़ तक वो जनरेशन कैसे जाएगी, वो होगा बाय ऑक्सोस्पोर फॉर्मेशन। ये आगे हम डिस्कस करेंगे। और जो दूसरी जनरेशन है हमने कहा उसको अपने साइज़ में सेम रहेगी। अब ये देखें, ये एक पेरेंट सेल है Pinnularia का, इसमें होनी है सिंपल सेल डिवीजन। इसका जो प्रोटोप्लास्ट है वो एक्सपैंड करेगा, जिसकी वजह से ऊपर वाला एपिथीसा और नीचे वाला हाइपोथीसा ये स्लाइटली सेपरेट हो जाएंगे। फिर सेल जब डिवाइड करेगा तो ये एक सेल को ये एपिथीसा देगा, ठीक है, एक डॉटर सेल को, दूसरे डॉटर सेल को अपने नीचे वाली वॉल्व हाइपोथीसा देगा, ठीक है। ये हाइपोथीसा नीचे वाली जो वॉल्व है ये इधर आ गई साथ में प्रोटोप्लास्ट, और जो एपिथीसा है वो यहाँ दूसरे सेल के पास। अब इन दोनों ने अपने अंदर एक और जो है वॉल बनानी है, ठीक है। हमने कहा कि ये हाइपोथीसा जो है यहाँ पे है, ये देखें, ये ये हाइपोथीसा जो है ये पेरेंट से आया है इसका, ठीक है। और ये जो एपीथीसा है ये यहाँ, ये एपीथीसा जो है इसका ये पेरेंट से आया है, ठीक है। इसको एपीथीसा मिला है और इसको हाइपोथीसा मिला है। तो इसने जिसको एपीथीसा मिला है इसने अप, अपने अंदर फिर एक और वॉल्व बनानी है, और जिसके पास हाइपोथीसा आया है इसने भी अब अपने अंदर एक और वॉल्व बनानी है, बाहर नहीं बनानी, ठीक है। तो अंदर जब बनाते हैं तो अंदर वाली वॉल्व जो है वो थोड़ी छोटी बनती है क्योंकि वो अंदर की तरफ फिट होती है। फिर ये दोनों सेल दोबारा डिवाइड होंगे इसी तरह से, ठीक है। ये सेल डिवाइड हो रहा है, एक में एपीथीसा जा रहा है, एक में हाइपोथीसा जा रहा है। तो ये जब दोबारा डिवाइड होगा तो फिर उसी तरह से कि एक को इसने अपनी ये एपीथीसा दिया, एक सेल को, एक को हाइपोथीसा दिया, तो उसके अंदर ये जो नई सेल, नई वॉल्व बनी थी ये स्मॉलर साइज़ की बनी थी इसकी। अब ये जब जिस डॉटर सेल के पास जाएगी वो फिर मज़ीद इससे छोटी वॉल्व अंदर की तरफ बनाएगा, ठीक है। फिर ये दोनों सेपरेट होंगी, फिर इनके अंदर और छोटी वॉल्व्स बनेंगी। तो ऐसे करते करते एक जनरेशन जो है वो बहुत छोटे साइज़ की होती जाएगी और एक जनरेशन जो है वो अ, अपने पेरेंट साइज़ जैसी ही रहेगी। तो वो जो जनरेशन बहुत स्मॉलर साइज़ की होती जाएगी due to formation of smaller sized valve inside the parent valve, तो उसका साइज़ फिर रिस्टोर कैसे होगा? वो होगा by auxospore formation. Auxospore formation जो है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आ जाता है। ऑक्सोस्पोर की फॉर्मेशन जो है ये गैमीट फॉर्मेशन के ज़रिए भी हो सकती है और पार्थिनोजेनेसिस से भी हो सकती है। गैमीट फॉर्मेशन से किस तरह होगी? In some species of Pinnularia, two cells from common parent or different parents envelop in a common mucilaginous sheath. कि कुछ स्पीशीज़ में ऐसा होता है Pinnularia में कि उसके जो दो सेल्स हैं, एक ही पेरेंट के दो सेल्स या फिर डिफरेंट पेरेंट्स के हो सकते हैं, वो एक ही म्यूसिलेजिनस शीथ में कवर्ड हो जाते हैं, ठीक है। एक म्यूसिलेजिनस शीथ बाहर आ जाती है और अंदर दो सेल्स होंगे Pinnularia के। The nuclei of both cells divide by meiosis to form four nuclei. अब उन दो सेल्स ने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करनी है। अब उन दोनों सेल्स के अंदर का जो न्यूक्लियस होगा वो करेंगे मियोसिस, और मियोसिस से दोनों के जो न्यूक्लियस हैं वो डिवाइड होके डिप्लाइड न्यूक्लियस से हैप्लाइड न्यूक्लियाई बना लेंगे, फोर हैप्लाइड न्यूक्लियाई बना लेंगे। फोर हैप्लाइड न्यूक्लियाई में से थ्री न्यूक्लियाई जो हैं वो डीजनरेट हो जाएंगे, डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे, और बाकी एक जो रहेगा फंक्शनल रहेगा न्यूक्लियस वो एनलार्ज हो जाएगा, ठीक है, और वो पूरा प्रोटोप्लास्ट फिर मेटामॉर्फोस्ड हो जाएगा इनटू गैमीट, ठीक है, वो गैमीट की शक्ल इख्तियार कर लेगा, ठीक है, protoplast along with a single functional nucleus.
The gametes are liberated from the parent frustules. अब वो जो गैमीट्स हैं वो अपने फ्रस्ट्यूल से बाहर आएंगे, मतलब वो जो, अ, कवरिंग है और सारा वहाँ से बाहर आएंगे। They fuse to form zygote. Frustule से ये बाहर आ गए और उसके बाद ये दोनों जो गैमीट्स हैं, मतलब अब इनके बाहर कोई वॉल्व्स नहीं होंगी, एपिथीसा एंड हाइपोथीसा, ये बाहर आएंगे और ये आपस में एक दूसरे के साथ फर्टिलाइज करके जाइगोट बनाएंगे। जाइगोट जो है एनलार्ज होगा टू फॉर्म ऑक्सोस्पोर, और वो जो ऑक्सोस्पोर होगा it secretes new valve and become adult. Zygote जो है वो फिर ऑक्सोस्पोर बनाएगा और ऑक्सोस्पोर के बाहर नई वॉल्व्स बनेंगी, एपिथीसा भी बनेगा, हाइपोथीसा भी बनेगा और ये एक अडल्ट Pinnularia में जो है कन्वर्ट हो जाएंगे। दूसरा जो मेथड है वो है पार्थिनोजेनेसिस, जो कि होता है without the fertilization of gametes. तो इसमें क्या होगा, the protoplast of cell secretes a large amount of mucilage, कि एक सेल का जो प्रोटोप्लास्ट है वो काफ़ी ज़्यादा म्यूसिलेज जो है वो बनाना शुरू कर देता है, सेक्रीट करता है। Therefore two valves are separated from each other, जिसकी वजह से उस म्यूसिलेज या स्टिकी सब्सटेंस की वजह से उसके जो दो वॉल्व्स हैं, ऊपर वाला और नीचे वाला, एपिथीसा एंड हाइपोथीसा, वो दोनों सेपरेट हो जाते हैं। It separates the inner protoplast, और अंदर का जो प्रोटोप्लास्ट है वो सेपरेट हो गया, वॉल्व्स जब अलग हो गई। The protoplast grows to its maximum size. अब वो जो प्रोटोप्लास्ट है वो ग्रो करेगा, साइज में इंक्रीज हो जाएगा। It secrete silica rich pectic substances. जब वो प्रोटोप्लास्ट एनलार्ज हो जाएगा, मैक्सिमम साइज तक पहुंच जाएगा, ग्रो करता जाएगा, उसके बाद वो क्या करेगा, अपने बाहर सिलिका रिच पेक्टिक मेम्ब्रेन्स जो है वो बनाना शुरू कर देगा, जैसे कि एपिथीसा एंड हाइपोथीसा हैं, उस तरह की नई मेम्ब्रेन्स वो बना लेगा। इन मेम्ब्रेन्स को कहेंगे प्रीजोनियम। New valves are secreted inside the perizonium. Nuclear division does not occur. अब इसमें कोई न्यूक्लियर डिवीजन नहीं हुई। Therefore auxospores are formed by parthenogenesis. तो ये जो मेथड है ऑक्सोस्पोर फॉर्मेशन का, ये पार्थिनोजेनेसिस में आ जाता है, क्योंकि इसमें कोई न्यूक्लियर डिवीजन नहीं हुई, कोई फर्टिलाइजेशन नहीं हुई गैमेट्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये तो दिखाया गया कि ये, अ, डाइटम डिवीजन दिखाई गई है। अच्छा, ये जो बेसिलेरियोफाइटा के जो मेंबर्स हैं इनको डाइटम्स भी कहा जाता है। तो ये डाइटम डिवीजन Pinnularia में दिखाई गई है। ये ऊपर वाली एपिथीसा दिखाई गई है, नीचे वाला वॉल्व जो है ये हाइपोथीसा है। ये जब डिवाइड करते हैं तो एक, मैंने जैसे बताया कि एक पेरेंट के पा-, एक डॉटर के पास ये हाइपोथीसा गया, दूसरे डॉटर के पास ये एपिथीसा, दोनों ने, इसने भी अपने अंदर वॉल्व बना ली और इसने भी अपने अंदर वॉल्व बना ली, ठीक है। फिर ये इसी तरह से नेक्स्ट टाइम जब डिवाइड करेगा तो इसी तरह से होगा। और यहाँ पर ये देखें कि ये जब डिवाइड करेगा तो इसमें ये जो स्मॉलर वॉल बनी है ये फिर जब सेपरेट होगी तो फिर इसके अंदर और स्मॉलर वॉल बनेगी, फिर जब ये सेपरेट होंगे तो इसके अंदर और स्मॉलर वॉल बनेगी। तो एक जनरेशन जो है वो स्मॉल होती जाती है, हाफ जो है वो स्मॉलर और हाफ जनरेशन जो है वो एक ही साइज़ की रहती है।
माइटोसिस दिखाई गई है यहाँ पे, और यहाँ पर ये दिखाया गया है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। हमने कहा कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या ऑक्सोस्पोर फॉर्मेशन इसमें कब होती है, जब एक जनरेशन बहुत स्मॉलर साइज़ में चली जाए तो उसका साइज़ रीस्टोर करने के लिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या ऑक्सोस्पोर फॉर्मेशन होती है। तो उसमें क्या होता है कि दो, हमने कहा कि इस तरह के सेल जो हैं वो एक म्यूसिलेजिनस कवरिंग में आ जाते हैं और फिर अंदर जो है उसमें जो दो सेल्स होते हैं उनमें न्यूक्लियर डिवीजन होती है दोनों में, ठीक है। इसमें भी मियोसिस हुई, इसमें भी मियोसिस हुई, डिप्लाइड सेल थे ना दोनों, दो टू एन लिखा हुआ है। तो इसमें क्या होगा कि मियोसिस से फर्स्ट मियोटिक डिवीजन में एक से दो न्यूक्लियस बने, फिर दो से चार बने, ठीक है। मियोसिस जब कंप्लीट होगी तो वन डिप्लाइड न्यूक्लियस से फोर हैप्लाइड न्यूक्लियाई बन गए, ये हैं अब हैप्लाइड, ठीक है। इसमें से तीन न्यूक्लियस जो हैं इसके डीजनरेट हो जाएंगे, एक फंक्शनल रहेगा, इसके भी तीन डीजनरेट हो जाएंगे, एक फंक्शनल रहेगा। तो जो फंक्शनल होगा वो क्या करेगा, अपने प्रोटोप्लास्ट में एनलार्ज हो जाएगा, उसने प्रोटोप्लास्ट को भी एनलार्ज करेगा, जिससे इनके बाहर वाले जो दो वाल्व्स हैं वो दोनों की सेपरेट हो जाएंगी। फिर ये जो दोनों हैं ये गैमीट्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे इंटू गैमीट्स। अब ये दोनों गैमीट्स जो हैं ये इन वाल्व से बाहर आकर फर्टिलाइज करेंगे एक दूसरे के साथ। फर्टिलाइजेशन के बाद ये बना देंगे जाइगोट, और ये जो जाइगोट है ये पहले एक्सपेंड करेगा और अपने बाहर एक प्रीजोनियम बनाएगा, और उससे फिर ये दो वॉल्व्स अपनी एपिथीसा और हाइपोथीसा बना के एडल्ट डाइटम या Pinnularia की फॉर्म में ये चेंज हो जाएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।